अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। जी, ये था व्लॉग उस दिन का जिस दिन हम गाँव Bangalore के निकलने वाले थे, मगर हम नहीं गए क्योंकि देख सकते हैं आप कितनी ज़ोरदार बारिश हो रही है। इसी वजह से मैं रिकॉर्ड तो तभी किया था, बस एडिट अब कर रही हूँ, वॉइस ओवर कर रही हूँ। और मेरा गला भी बहुत ख़राब है था, अभी थोड़ा बेहतर है, इसीलिए अब कर रही हूँ वॉइस ओवर। चलिए आपके साथ मैं शेयर करती हूँ कुछ पार्सल मैंने अपने गार्डन के लिए बनाया मंगवाया था। वो है जी ये दो पार्सल आए हैं मेरे पास, अमेज़ोन से ऑर्डर किया था मैंने। जैसे आप देख सकते हैं, मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कल के वीडियो में कि मेरा स्प्रे करने के लिए, नीम ऑयल स्प्रे करने के लिए बॉटल ठीक नहीं था, तो उसी दिन मैंने ऑर्डर कर लिया था नीम ऑयल या फर्टिलाइज़र कुछ भी स्प्रे करने के लिए स्प्रे बॉटल ऑर्डर किया था। एक वो है, मैं यहीं पे पूछ के भी आई थी मगर का क्वालिटी में उतने ठीक नहीं थे और उसका कॉस्ट भी ना बहुत ज़्यादा बता रहे थे, इसलिए तो मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर कर लिया। एक है जी ये बॉटल, ये टू लीटर का है बॉटल, काफ़ी अच्छा मिला है मुझे क्वालिटी में, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है इसका क्वालिटी और सभी इसका बहुत ही अच्छा था। और दूसरी चीज़ मैंने ऑर्डर की थी आ, क्या सीडलिंग ट्रे, जो हमें कुछ भी छोटे पौधे लगाने होते हैं, टमाटर या मिर्ची, जैसे आजकल सीज़न है फूलों का, कुछ भी फूल वाले पौधे जो हम बीज लगाना चाहते हैं वो सारे इस तरह से। मगर इसका क्वालिटी ना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, क्योंकि हालांकि मैंने अब तक सीडलिंग ट्रे कहीं ख़ुद से देखा नहीं है कि उसकी क्वालिटी कैसी रहती है क्या करके। ये बिल्कुल पतला सा पेपर का जैसा है इसका क्वालिटी, ऊपर से तो ठीक ही लग रहा है मगर इसको निकालने से ना एक पॉलीथीन कवर होता है, बस उतना सी इसकी थिकनेस है। देखिए आपको दिखा रही हूँ मैं कितना पतला है इसका। बट कुछ नहीं, मैं इसको वापस तो अभी नहीं करूँगी क्योंकि देखते हैं इसी में काम चलाऊंगी, वापस करूँगी तो मेरे हस्बैंड नाराज़ हो जाएंगे क्योंकि इसी तरह तुम पैसे वेस्ट करती हो करके।
और ये जी नेक्स्ट डे जब सुबह सुबह सिक्स थर्टी हुआ है टाइम और इधर मेरे हस्बैंड सो भी रहे हैं अभी तक। अब मैं आ गई हूँ कपड़ों को पैकिंग करने के लिए, क्योंकि आज हम जा रहे हैं Bangalore के लिए, क्योंकि वहाँ पे एक छोटा सा ओकेशन है और कुछ shopping भी करेंगे। मैं Bangalore जब भी जाती हूँ अच्छी खासी shopping करती हूँ। और ओकेशन क्या है कि नए दूल्हा दुल्हन जो है मेरी छोटा वाला भाई और उसकी वाइफ, उनके लिए दावत रखी है मेरी छोटी बहन ने। इसलिए काफ़ी दिन से जाने का प्लान बन रहा था, मगर पीछे ही जा रहा था प्लान किसी वजह से, किसी ना किसी वजह से। तो आखिरकार अब प्लान बन गया है। तो इस इस तरफ मैंने अपने सारे मेरे और मेरे बच्चों के सारे कपड़े रख लिए हैं तीनों के। मेरे हस्बैंड नेक्स्ट डे आएंगे। और यहाँ पे मैंने पर्स भी रेडी कर लिया है इस तरह से, जो भी ज़रूरत का सामान है वो सारा इस तरह से एक पाउच में रख के मैंने रख लिया है, क्योंकि ढूंढना ना पड़े क्या है, पर्स में हाथ डाल के हम ढूंढते रह जाते हैं ना इस तरह से। और एक छोटी सी डिब्बी में मैंने अपने सेफ्टी पिन्स डाल के रखे हैं, वो भी हर हमेशा गुम जाते हैं, जब टाइम पड़ता है तभी नहीं मिलते वो, इसलिए। और इस तरफ रखी है कुछ दवाई और विक्स, क्योंकि देख सकते हैं आप बारिश हो रही है, बाहर जाएंगे तो सर्दी खांसी हो सकती है, तो इसलिए अब मैं इस सारे कपड़ों को बैग्स में पैक कर दूंगी। उसके बाद हम जाएंगे हमारे अम्मी के घर, मेरे अम्मी के घर जाऊंगी मैं, और वहाँ से आ, हम निकलेंगे। अभी लास्ट मिनट में मेरी बेटी को ना ये याद आ गया था, उसकी जो piggy Bank है उसको ओपन किया है उसने, ओपन करने के लिए नहीं आया तो डब्बे की हालत इस तरह से कर दी है। तो उनके उसकी piggy Bank में ना इतने सारे पैसे निकले हैं, काफ़ी ज़्यादा सौ और दो सौ के ही नोट हैं, मगर अच्छे खासे पैसे जमा किए थे उसने। <clears throat> उसको कुछ ज़रूरत की चीज़ें हैं वो लेगी उससे। डब्बे की हालत इतनी ख़राब कर दी है कि हाथ लगाने से भी डर हो रहा था कि कहीं से कट ना जाए, इतना उसको बुरी तरह से काटा है उसने, तो इसलिए मैं डब्बे से ही झटक रही हूँ। और उसके बाद हम निकलेंगे अम्मी के घर के लिए। हम सब रेडी हो गए हैं, लास्ट मिनट में ये काम किया था। और देखिए बारिश की वजह से यहाँ की सड़कों की हालत इतनी ख़राब हो चुकी है, जहाँ देखो वहाँ खड्डे ही खड्डे हैं। हम बस तीनों निकले हैं अभी फ़िलहाल गाड़ी में। अब जाएंगे अम्मी के घर, वहाँ से सब लगेज वगेज पैक करेंगे उनका भी। उसके बाद हम निकलेंगे Bangalore के लिए। और Bangalore में मैंने क्या क्या कहाँ कहाँ घूमी थी छोटे छोटे शॉर्ट वीडियो तो डाल दिया था। जहाँ गई थी वहाँ से क्या क्या ख़रीदा है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर करूँगी। मेरा वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। जो भी नए सब्सक्राइबर हैं उनके लिए मेरे दिल से शुक्रिया, और जो भी मेरे पहले से सब्सक्राइबर बने हैं उनके लिए एक बड़ा सा thank you. और मेरे चैनल को जो भी नए देख रहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने दोस्तों फैमिली के साथ मेरे वीडियोस को शेयर ज़रूर करना कि थोड़ा बहुत वो भी कुछ देख लें। और यहाँ पे हम सारा जो छोटा छोटा लगेज है वो सारा पीछे की तरफ रखे हैं। और ये देखिए, ये मेरे बड़े वाले भाई का बेटा है। <laughs> यहाँ पे ना मुझको पप्पी दे रहा था, जब उसको लगा मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ तो वो चुप हो गया। और ये मेरा बेटा और ये है छोटू, अब कर रहा है वो फ़ोन में देखकर हाय आप सबको। <laughs> बहुत खुश था वो गांव के जो हम निकले हैं, पैकिंग जो कर रहे हैं। बच्चों के तो एक्साइटमेंट होती है ना, घूमने फिरने के लिए जाते हैं तो। इस तरह से सारा लगेज हमने पूरा ऊपर बांध दिया था। और ये है जी एक प्लांट, इसका फ़ोटो मैं लास्ट में ऐड करूँगी। इसके ना क्या है वो फूल ना इसके बटरफ्लाइज के जैसे लगते हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे लगते हैं फूल इसके। और ये है बड़ी वाली मेरे भाई की बेटी, इसने ना कानों में नहीं डाले थे झुमके, तो वही मुझे दिखा रही थी और मैं देख रही थी। और हम सब यहाँ पर लगेज अपना बांध लिया है और हम सब ने बैठ गए हैं गाड़ी में। लो जी, अब शुरू हो गया हमारा सफ़र Bangalore के लिए। यहाँ सड़कों की हालत तो इतनी ख़राब है कि पूछिए मत। और हम Bangalore से Bangalore जाने के लिए यहाँ से निकले और बीच में हम गए थे पेनुगोंडा, जो दरगाह है वहाँ पे बाबा फ़खरुद्दीन बाबा की, वहाँ पे गए थे हम। वहाँ पे दस पंद्रह मिनट रुके बस, फूल इतर चढ़ाए और उसके बाद हम निकल गए Bangalore के लिए, क्योंकि रास्ते ही में आता है तो इसलिए हम थोड़ी देर के लिए जाते हैं। काफ़ी साल हो गए थे क्योंकि लॉकडाउन जो था इसलिए नहीं आ पाए। अब यहाँ पे ना काफ़ी अच्छी इन्होंने नीटनेस मेंटेन की है।
कोविड की वजह से यहाँ पे इस तरह से ना जाली लगा दी है, इससे पहले नहीं था ये जाली। आदमियों की भीड़ कम करने के लिए इस तरह से उन्होंने सेक्शन बना दिए हैं। और ये है जी मज़ार, और हमने यहाँ पर फूल चढ़ाए हैं। और ये देखिए मैं दे रही हूँ मेरे बेटे के हाथ में अत्तर और जो फूल का हार हम लिए थे वो वो चढ़ाकर दस मिनट बैठकर हम निकल जाएंगे Bangalore के लिए। और रास्ते में हम नाश्ता कर लेंगे। पेनगोंडे से थोड़ा पाँच दस मिनट आगे जाएंगे तो वैशाली करके, वैशाली ही है नाम शायद करके एक होटल है, वहाँ पे ना नाश्ता बहुत ही अच्छा मिलता है। और हमने यहाँ पर रोटी और दाल फ्राई लिया था। नाश्ता और लंच के बीच का टाइम था तो इसलिए हमने डायरेक्ट लंच ही कर लिया था। रोटी और दाल फ्राई तो यहाँ का फेमस है मेरे लिए, क्योंकि मुझे यहाँ का बहुत पसंद आता है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।